Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, क्लास 11th political science का चैप्टर। चैप्टर है legislature. इस चैप्टर को जानिए समझिए अच्छे से। क्यों? क्योंकि अगर आप देखोगे तो आपकी जो बुक है, क्या है आपकी book? Indian constitution at work. Constitution क्या है? कॉन्स्टिट्यूशन एक लिविंग डॉक्यूमेंट है, संविधान हमारे देश को चला रहा है, ठीक है। तो किस तरह से आप देखोगे अलग-अलग ऑर्गन्स के लिए, अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस के लिए कॉन्स्टिट्यूशन ने किस तरह से अलग-अलग लॉज वगैरह बनाए हैं और उस हिसाब से वो इंस्टीट्यूशंस, वो ऑर्गन्स काम करते हैं। तो आपने पिछला चैप्टर जो पढ़ा था आपका, तो उसमें आपने एग्जीक्यूटिव के बारे में जाना था। तो मैंने आपको यह भी बता दिया था स्टार्टिंग में ही कि एग्जीक्यूटिव, legislature और जुडिशरी जो है, तो ये अलग-अलग क्या है, ऑर्गन्स हैं जो देश में काम को संभाले हुए हैं, देश को संभाले हुए, देश के अलग-अलग पिलर्स हैं ये, ठीक है। और इसी को आप क्या करते हैं, इसी को आप टेंथ क्लास में पढ़ के आए horizontal form of power sharing में। तो ये सारी चीजें जो आपने पढ़ी, ठीक है, जो आप बुक की थीम समझोगे तो आपको समझ में आएगा कि कॉन्स्टिट्यूशन में राइट्स हैं, इलेक्शन है, सारी चीजें हैं। अब अगर आप बेसिक एसेंस को समझोगे तो एग्जीक्यूटिव वाला जो चैप्टर पढ़ के आया तो आपको क्या समझ में आया था कि एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूटिव जो होते हैं, executives are those who executes the laws, जो कानून को क्या करते हैं, लागू करते हैं, ठीक है। लागू करने दो कानून, अगर कानून होगा ही नहीं तो लागू क्या करेंगे, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में कानून का होना भी जरूरी है, लॉज का होना भी जरूरी है, ठीक है। तो ये चैप्टर आपको क्या करने वाला है, ये बताने वाला है कि लॉज कैसे आते हैं, ठीक है। तो अब अगर आप चैप्टर की थीम पे जाओगे आप, ठीक है, तो चैप्टर की थीम क्या है, legislature. Legislature का मतलब क्या होता है? Legislature मतलब the body which legislate laws, वो बॉडी जो क्या करती है, लॉज बनाने का काम करती है, ठीक है। लेजिस्लेट लॉज क्या होता है, ठीक है, एक बार बेसिक से चल रहे हैं हम एकदम, आ, हो सकता है बहुत सारे लोगों को पता हो, ठीक, लेकिन फिर भी क्या है, बेसिक से इसलिए ले रहे हैं क्योंकि जो लास्ट में खड़ा है ना, मतलब जो लास्ट में एकदम बेसिक जिसको कुछ नहीं पता है उसे भी चीजें यहां से समझ में आना चाहिए, फाइन। और पहला वीडियो लेक्चर जो रहता है तो आपको पता ही है कि पहला इंट्रोडक्टरी वीडियो लेक्चर रहता है जिसमें मैं आपको चैप्टर की थीम समझाता हूं और ये बताता हूं कि चैप्टर में हम कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं, फाइन। तो अब देखो क्या है, अगर हम बात करते हैं कि एग्जीक्यूटिव तो लॉज को एग्जीक्यूट कर देंगे, लेकिन लॉज होना भी चाहिए, तो लॉज होने के लिए लॉ बनाने वाले भी लोग चाहिए रहते हैं। तो legislature जो है तो हमारी कंट्री का वो ऑर्गन होता है जो लॉ बनाने का काम करता है। सर ये लॉ कैसे बना लेते हैं, कोई भी लॉ बना लेगा क्या? नहीं, इनके पास में पावर होती है। अब पावर किसके पास होती है एक डेमोक्रेसी में, ये बताओ। डेमोक्रेसी में पावर होती है जनता के पास में। तो इन्हें हम, ठीक है, सिटीजन्स क्या करते हैं, legislature को पावर देते हैं कि वो लॉ बनाए। तो इस सेंस में legislature क्या होती है, एक बॉडी होती है विच लेजिस्लेट लॉज। हम कैसे पावर देते हैं वो भी समझाऊंगा। तो legislatures are elected by the people and work on behalf of the people, ठीक। एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं हम क्या, कि डेमोक्रेसी है तो मतलब हम हर इंसान क्या इक्वल है, ठीक है, हर इंसान का इक्वल से होना चाहिए, सारी चीजें, हर इंसान की बात मानी जाना चाहिए। ये डेमोक्रेसी का basic principle, equality is the basic principle of democracy.
तो उस सेंस में क्या होता है, अब उस सेंस में देखो आप और मैं, हम हमारे जीवन में व्यस्त हैं, आपको पढ़ना है, ठीक है, मुझे पढ़ाना है, हमारे पेरेंट्स जो हैं तो उन्हें काम करना है, सारी चीजें हम अपने अपने काम में लगे हुए हैं। अब आप बोलोगे कि सर दो मिनट चले जाना, जरा देख लेना कि टैक्स वैक्स कितना लगाना है, चाइना से कितने प्रोडक्ट आ रहे हैं, वो कर लेना, ठीक है। तो इस तरह से ये जो ब्रॉड लेवल पे नेशनल इंटरेस्ट में जो काम किए जाने हैं, इसमें अगर आप और हम जाएंगे तो हमें पता भी नहीं होगा। दूसरी चीज क्या होगी, हमारे पास में उतना टाइम भी नहीं होगा, ठीक है, एक तो रिक्वायर्ड एक्सपर्टीज भी नहीं है और दूसरी चीज हमारे पास उतना टाइम भी नहीं है, क्लियर। तो उस सेंस में क्या होता है कि एक ऐसा मैकेनिज्म इवॉल्व किया हमने कि जिसके चलते हम क्या करते हैं, हम अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज करते हैं और हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स हमारे बिहाफ पे डिसीजन लेते हैं। समझना इस चीज को, हमारे रिप्रेजेंटेटिव हमारे बिहाफ पे डिसीजन ले रहे हैं। कोई भी रिप्रेजेंटेटिव है, एमएलए है, विधायक है, ठीक है, एमपी है, सांसद है, तो वो लोग जो है वो अपने मन से कुछ नहीं कर रहे हैं, ठीक है, या फिर उनकी खुद की कोई पावर नहीं कि वो डिसीजन ले पाए। वो डिसीजन इसलिए ले पा रहे हैं क्योंकि हमने उन्हें चूज किया है। समझ लो इस चीज को। डेमोक्रेसी, पता है डेमोक्रेसी कहां फेल हो जाता है, जहां पे जो डेमोक्रेसी के सब्जेक्ट है, मतलब जो जनता है, सिटीजन्स है, वो जब इंटरेस्ट लेना छोड़ देती है। चुनाव है, जाके वोट डालाएंगे, चलो कलर एक लग जाएगा, एक इंस्टाग्राम पे इस तरह से फोटो डाल देंगे, सारी चीजें हो जाएगी, वो नहीं है, ठीक है। यहाँ पे जब एक्टिव पार्टिसिपेशन जब तक सिटीजन्स का नहीं होगा तब तक डेमोक्रेसी पूरी तरह से अच्छी तरह से फंक्शन करेगी नहीं है। तो यहाँ पे लोगों को समझना होगा, क्या ये जो बुक में पढ़ रहा हूं ना आप इसको जीवन में उतारना कि legislature are elected by the people, सब कुछ by the people for the people, ठीक है, टू the people है। तो उस सेंस में क्या है कि लोगों के लिए ही सब कुछ होता है, लोगों के द्वारा जिन्हें चूज किया जाता है कि लोगों का काम किया जा सके, तो वो बहुत एम्पावर्ड होते हैं, ठीक है। हम उन्हें पावर, अपनी पूरी पावर हम उस रिप्रेजेंटेटिव को दे रहे हैं हमारे, और वो रिप्रेजेंटेटिव बैठता है कहां, तो आप जैसे देखोगे सेंट्रल लेवल पे पार्लियामेंट में बैठे हैं, स्टेट में अलग अलग स्टेट असेंबलीज होती हैं जो, तो स्टेट असेंबली में बैठ रहे हैं वो। तो उस तरह से वो इन पार्लियामेंट्स में बैठ के हमारे लिए लॉ बनाते हैं, और जो लॉ बनाए तो उन्हें फिर पिछले चैप्टर में आपने एग्जीक्यूटिव पढ़ के आए हो ना, वो एग्जीक्यूटिव्स क्या करते हैं, उन लॉ को लागू कर देते हैं। आ गया समझ में ये? तो ये सिंपल सी कहानी है। अब क्या होता है कि इस चैप्टर में बहुत सारे क्वेश्चंस उठने वाले हैं, जैसे कि how it functions. Sir आपने ये तो बता दिया, चलो हमारे बिहाफ हमने इलेक्ट कर लिया, उन्होंने आ, क्या बोलते हैं कि पोजीशन संभाली एमपी की या फिर एमएलए की, और वो हमारे लिए लॉ बना रहे हैं, लेकिन वो उनका काम कैसे चलता है, मतलब कि अब एक इंस्टीट्यूशन है ना पूरा का पूरा legislature, तो उसका भी काम करने का कोई तरीका होगा। ऐसा थोड़ी कि गाड़ी बस खरीद ली तो चलाना ही सीख गए, आपको चलाना भी तो आना चाहिए। तो आपने legislature एक ऑर्गन बना दिया तो legislature ऑर्गन काम कैसे करेगा, तो how it functions, इस चीज को हम मतलब इस चैप्टर की थीम में आएगा ये, हम समझेंगे कि legislature जो है कैसे किस तरह से काम करता है। स्टेट लेवल पे क्या होता है सर, स्टेट लेवल पे क्या मैकेनिज्म होता है, कैसी चीजें चलती है, कैसी चीजें नहीं चलती है, वो सारा सब कुछ जानेंगे समझेंगे हम। फिर हम देखेंगे how it control the executive. अब देखो मजेदार चीज यहां बताता हूं मैं आपको, अगर आपको ध्यान हो पिछले चैप्टर में मैंने आपको बताया था ये, ठीक है, फिर से एक बार रिकैप ही कर रहे हैं हम कि एग्जीक्यूटिव और legislature जो है तो ये क्या होता है, ये इंटर रिलेटेड होते हैं, ठीक है, इंटरडिपेंडेंट होते हैं, कैसे और क्या, तो अब चलो इसको समझते हैं कैसे और क्या। तो अगर आपको ध्यान हो, ये पार्लियामेंट है, ठीक है, प्यारी सी। अब अगर आप देखते हो तो ये आपकी कंट्री है, ये कंट्री में ये आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है। कॉन्स्टिट्यूएंसी पता है ना, कॉन्स्टिट्यूएंसी की डेफिनेशन डिफाइन में आगे, डिफाइन कॉन्स्टिट्यूएंसी। चलो दो नंबर में आपका क्वेश्चन अगर आएगा ये डिफाइन कॉन्स्टिट्यूएंसी, क्या लिखोगे बताना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है, देखो ये कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है, तो कॉन्स्टिट्यूएंसी में ये आप और हम है छोटे छोटे से, ठीक। तो आप और हम जो है, तो हम क्या करेंगे, हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज करेंगे। हमने हमारे रिप्रेजेंटेटिव को चूज किया, ठीक है, बधाई हो। तो ये क्या कह सकते हैं कि सांसद जी हो गए अब ये। तो ये क्या होंगे, ये यहां से सीधे कहां जाएंगे, पार्लियामेंट में जाएंगे, ठीक है। अब ये पार्लियामेंट में गए तो ये किसका पार्ट बन गए, ये बन गए लेजिस्ले हाँ legislature का पार्ट। तो आपको ये तो समझ में आ गया, जैसे आपने पहुंचाया तो कंट्री में अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी से अलग अलग रिप्रेजेंटेटिव्स आएंगे। लोकसभा की अगर बात करें तो कितने आएंगे, 500, आगे का शब्द बोलो 543, क्लियर है। तो अब ये 543 जो रिप्रेजेंटेटिव्स आए ना आपके, ये legislature का पार्ट है। अब क्या हुआ, ये 543 में से किसी की एक की टीम जीत गई, टीम जीत गई मतलब किसी एक ग्रुप के लोगों की, किसी एक पॉलिटिकल पार्टी की मेजोरिटी आ गई है, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे अभी क्या है, बीजेपी की मेजोरिटी आ गई है, तो बीजेपी की मेजोरिटी, तो बीजेपी के जितने ये 500 मान लो मेजोरिटी के लोग आए, मान लो 300 आए, तो बीजेपी के जो 300 एमपी होने वाले हैं, इन्हीं में से प्राइम मिनिस्टर बनेंगे। कॉन्ग्रेचुलेशंस, ठीक है, कॉन्ग्रेचुलेशंस, ये प्राइम मिनिस्टर बन गए। इन्होंने क्या कर दिया, अपने अंडर में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बना लिए। ये सारी चीजें आपने एग्जीक्यूटिव चैप्टर में पढ़ी है, ठीक है, गजनी नहीं बनना है, ध्यान है ना। तो अब क्या है, ये आप देखोगे तो ये एग्जीक्यूटिव का पार्ट हो गई है। अब ये एग्जीक्यूटिव आए कहां से, ऊपर से नहीं गिरे ना, एग्जीक्यूटिव legislature से ही तो निकल के गए हैं। तो इस सेंस में क्या है कि अगर आप देखोगे legislature और एग्जीक्यूटिव जो है आपस में क्या होता है, जुड़ा हुआ होता है। अब आपने ये भी पढ़ा होगा या फिर ये यहीं पे लिखा है मैंने कि legislature एग्जीक्यूटिव को कंट्रोल करता है। कैसे कंट्रोल करता है सर, यही तो हम चैप्टर में पढ़ेंगे, ये ट्रेलर है, ठीक है, तो ये ट्रेलर है, पिक्चर अभी हम देखेंगे पूरी। तो उस तरह से आपको क्या है, एक बेसिक आइडिया होना चाहिए। अच्छा पीछे से मिटता है क्या ये, ठीक, तो हाँ गायब, आगे ना समझ में ये। तो ये मैंने आपको थीम समझा दी है, थीम समझा दी है। अब आगे हम क्या देखने वाले हैं, अब आगे हम देखेंगे कि क्या क्या हम पढ़ने वाले हैं, what we are going to study in this chapter, topics क्या क्या होने वाले हैं हमारे। तो देखो टॉपिक्स क्या होगा, यहां से स्टार्ट करेंगे हम। Why do we need a parliament, वैसे तो मैंने आपको इसमें आइडिया दे दिया, लेकिन अब टॉपिक है बुक में, तो क्योंकि एक एक टॉपिक पढ़ते जाना है तो पढ़ेंगे इसे। Why do we need a parliament, हम देखेंगे पार्लियामेंट की जरूरत क्या है हमें, ठीक। फिर उसके बाद में देखेंगे why do we need to why do we need two houses of parliament. Parliament में हमें पार्लियामेंट ले आए वहां तक ठीक है, पार्लियामेंट में भी आपने दो अलग अलग क्या बना दिए, चैम्बर्स बना दिए हैं, टू हाउसेज हैं। कौन कौन से दो चैम्बर्स, तो एक राज्यसभा है, एक लोकसभा है, ठीक है। बहुत सारे लोग राज्यसभा को इस, ये समझते हैं कि सर स्टेट का कुछ होगा वो, तो क्या कंफ्यूजन है इसमें, ठीक है, वो भी हम समझेंगे, ठीक है। स्टेट लेवल पे नहीं है, स्टेट का जरूर है लेकिन स्टेट लेवल पे नहीं है, तो इसे हम समझेंगे। राज्यसभा लोकसभा समझेंगे और पावर समझेंगे उनकी कि क्या पावर है राज्यसभा की, क्या पावर है लोकसभा की, ये पूरी कहानी समझोगे आप। उसके बाद में क्या है, what does the parliament do. अब आपने ये देख लिया कि पार्लियामेंट की जरूरत क्या है, पार्लियामेंट में दो हाउस है, अब ये सब कुछ बिल्डिंग विल्डिंग बना के करना क्या है वहां पे, ठीक है, लूडो नहीं खेलेंगे ना, वहां पे क्या करना है आपको, वहां पे ये देखना है कि वो काम क्या करते हैं आखिर। तो फंक्शंस वाली बात आ गई अगर यहाँ पे, तो फंक्शन समझेंगे हम कि पार्लियामेंट क्या करती है, पार्लियामेंट के फंक्शन क्या होते हैं, ठीक। अब अगली चीज क्या है, how does the parliament make laws. हम्म, ये इंपॉर्टेंट है। पार्लियामेंट का फंक्शन आप बोल दो कि सर हमें पता है, हमें पता है, हाथ ऊपर करके, क्या पता है कि ये जो बात बने बोली कि what does the parliament do, तो आप बोलोगे पार्लियामेंट का मेन फंक्शन तो ये होता है कि पार्लियामेंट लॉ बनाती है, और भी फंक्शन होते हैं लेकिन मेन ये होता है लॉ बनाती है। तो वो लॉ कैसे बनाती है, ठीक है, क्या करना है आपको, परत दर परत हटाते जाना है। परत समझते हो ना, लेयर्स, तो अलग अलग लेयर हटाते जाओ, क्वेश्चन में से क्वेश्चन निकलेगा, उसमें उसका आंसर मिल जाएगा और उसमें से फिर क्वेश्चन निकल आएगा। क्लियर? तो सेंस में how does the parliament make laws, इस चीज को पढ़ेंगे हम। फिर उसके बाद में अब देखो ये सारे टॉपिक्स मैंने आपको यहां पे बता दिए, लेकिन ये एक टॉपिक है हमारा क्या, how does the parliament control the executive. ठीक है, मैंने आपको जो बताया यहां पे कि पार्लियामेंट क्या करती है, हाँ मैंने आपको जो अभी स्टार्टिंग में क्या बताया था पीछे कि पार्लियामेंट क्या करती है, एग्जीक्यूटिव को कंट्रोल करती है। तो कैसे करती है, तो इंस्ट्रूमेंट ऑफ कह सकते हैं कंट्रोल जो है पार्लियामेंट्री कंट्रोल, वो क्या क्या है, डेलिब्रेशन और डिस्कशन क्या होता है वो बताऊंगा मैं आपको, approval and refusal of laws इसके थ्रू कंट्रोल करती है, financial control, no confidence motion, ये नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है तो आपने पिछले चैप्टर में भी पढ़ा था, सुपरफिशियल पढ़ा था, उसको इन डेप्थ पढ़ेंगे हम, समझेंगे, ठीक है। तो ये पूरा क्या है हमारा पूरा का पूरा आप देखोगे तो स्ट्रक्चर है चैप्टर का, जिसे हम समझते जाएंगे सब्सिक्वेंटली एक एक करके, ठीक। फिर क्या है, what do the committees of parliament do. अब पार्लियामेंट में क्या होता है, कमिटीज बना दी जाती है, पता है। अब ये कमिटीज कैसे बनती है, क्या बनती है, क्या करती है, वो सारी चीजें भी हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। और लास्ट में पढ़ेंगे how does the parliament regulate itself. आपने पार्लियामेंट बना दी है देश चलाने के लिए, समझना वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट है, लेकिन वो पार्लियामेंट अपने आप में कैसे चलेगी, ठीक है, मतलब कि पार्लियामेंट देश चलाएगी, बढ़िया, बहुत बढ़िया, ताली बजाओ, लेकिन वो पार्लियामेंट जो है तो वो पार्लियामेंट अपने आप में अंदर कैसे काम करेगी, उसकी फंक्शनिंग क्या करे, कैसे होगी, ठीक है। अगर पार्लियामेंट में लोग क्या कर रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर कुर्सी मार रहे हैं, तो तब आप कैसे कंट्रोल करोगे वहां पे चीजों को, ठीक है। तो पार्लियामेंट का जो वर्किंग मैकेनिज्म जो है वो हम इसमें समझेंगे कि वो अपने आप को कंट्रोल कैसे करती है पार्लियामेंट, ठीक है। तो स्पीकर का क्या पावर होता है क्या नहीं, वो सारी चीजें आप यहाँ पे जानने को मिल जाएगी आपको। तो ये पूरे चैप्टर के टॉपिक्स ये होने वाले हैं, थीम क्या है वो बता दी मैंने, और इसी के साथ हमारा ये वाला टॉपिक जो है इंट्रोडक्टरी वीडियो जो था हमारा, ये भी क्या हो गया, कंप्लीट हो गया है। आशा करता हूं आपको चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक, अभी इलेवेंथ में हो ना, अगले साल भी पढ़ोगे, अब आप तो पढ़ के निकल जाओगे, अपने जूनियर्स को जरूर बता देना, ठीक है, छोटे भाई बहन को जरूर बता देना, उनकी भी मदद हो जाएगी। क्यों? क्योंकि ये सारे वीडियो लेक्चर्स जो हैं free of cost YouTube channel पर और वेबसाइट पर अवेलेबल है, जिन्हें देखकर आप अपना सिलेबस बहुत आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं। आया समझ में यहां तक? आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में पहले टॉपिक के साथ में इस चैप्टर के स्टार्ट करेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.